सुनाले फोगार्ट की मौत के मामले में अब गोवा पुलिस एक्शन मोड में दिखाई दे रही है एक के बादे कई गरफतारिया हो रही है और फिर पूश्टाश में कई हैरान करने वाले खुलासे भी हो रहे है इसी कड़ी में गोवा पुलिस ने दो और लोगों को गरफतार किया है जो इस मामले के ड्रग कनेक्शन से चुड़े है इससे पहले पुलिस ने करलिज रेस्टरांट के मालिक को गरफतार कर लिया है ये वही रेस्टरांट है जहां सुनाली को जबरन ड्रग्स दिये जाने की बात कही गई है इसके अलबा पुलिस ने गोवा के उस ड्रग पेडलर को भी गरफतार किया है जिसने सुना लिके पीए को ड्रग्स अपलाई किया था बताय जा रहा है कि रेस्ट्राओंड में च्छापे मारी के बाद यहांगे टॉयलेट से ड्रग्स भी परामद हुए है इसमें जो इन्मेस्टिगेशन में आया था इसमें जो पैडलर था जिसने इनको ड्रग सप्लाई की उसको गिरफतार किया गया है और चुकि जिसकी प्रमिसेस पे जे ड्रग पाई गई और फिर उनकी एक responsibility बनती है उनकी प्रमिसेस पे इस तरह की illegal activities होती है तो जो owner है shack का उसको भी इस मामले में गिरफतार किया गया है और इसके लावा इस मामले की जांच बिलकुल निरंते ठीक तरीके से चल रही है सुनाली फगाट मामले में उनके पिये सुधीर सांगवान और साथी को पुलिस पहले ही गिरफतार कर चुकी है और अब रेस्टरॉंट के मालिक और ड्रग पेडलर की गिरफतारी के बाद शिकंजे में आये लोगों की संख्या इन लगातार पढ़ती जा रही है पुलिस ने बताया कि जिस वाश्रूम से ड्रग मिला है ये वही वाश्रूम है जहां सुनाली फोगार्ट को ले जाया गया था इतना ही नहीं सुनाली फोगार्ट को वाश्रूम ले जाते हुए वहां का CCTV वीडियो भी सामने आ चुका है ये वीडियो सुनाली की मौद से ठीक पहले का है, जो कई रास खोल रहा है इस वीडियो में सुनाली की हालत बेहत खराब दिखाई दे रही है महीं सुधीर सांगवान ही उन्हें पकड़ कर वो अश्रुम ले जाता दिखाई दे रहा है और तो और यहां उसका साथी सुक्विंदर भी मौजूद है उधर सुनाली के परिवार वाले शुरुवात से ही हद्य का आरोप लगा रहे हैं महीं माँ को खोने के बाद उनकी एक लौती बेटी ये शोधरा की हालत बेहत खराब हो गई है इस बात का अंदाजा पहले से ही था और यही वजह रही थी कि सुनाली फोगाट की मौद के अगले दिन ये शोधरा को ये ख़बर दी गई कि उसकी माँ अब उसके साथ नहीं है जिसके बाद ये शोधरा ने पहली बार मीडिया के सामने आकर सरकार से अपनी मा के गुनेगारों को पकड़ने की अपील की थी ये शोधरा ने कहा कि मा को इंसाफ मिलना चाहिए मामले की तह तक जाज करके जो भी दोशी हो उनके खिलाफ सक्त कारिवाई की जानी चाहिए ये शोधरा अपनी मा को खोकर तूट चुकी है वहीं अंतिम संसकार के लिए जब मा का शव ये शोधरा के सामने आया था तो उसकी चीख निकल गई थी पंद्रस साल की मासूम बेटी ने ही सुनाली को कंधा दिया और फिर मुखाग नी दी और अब ये बेटी अपनी मा के लिए इंसाफ की गुहार लगा रही है Bureau Report, India Ahead